आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख घटनाओं और मुद्दों संबंधित कौन सा कथन गलत है? चार ऑप्शन, भारतीय टेबल टेनिस संघ की प्रथम महिला अध्यक्ष मेघना अहलावत हैं। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन के वर्तमान में प्रमुख नागोजी ओंकोजो इवेला हैं। और तीसरा ऑप्शन है, the Indian metropolis Firoz Varun Gandhi द्वारा लिखित पुस्तक 2023 में प्रकाशित है हुई। और चौथा है 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार नील मोहन को दिया गया, सम्मानित किया गया। तो चार ऑप्शन इसमें से कौन सा गलत है आपको बताना है। ऐसे प्रश्न जानबूझ के रखे जाते हैं ताकि कम समय में अधिक से अधिक प्रश्नों की जानकारी हो, इसलिए वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक जरूर करना चाहिए। अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस सेट में है। तो इसमें गलत जो है ऑप्शन जो है चौथा हो जाएगा, क्योंकि 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को दिया गया, डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को सम्मानित किया गया। और नील मोहन तो भारतीय अमेरिकी हैं जो यूट्यूब के सीईओ बनाए गए हैं। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस डेट को मनाया जाता है। और अभी आप जो नाम देखे हैं ये पूछा जा चुका है जो है दूसरा ऑप्शन में नागोजी ओंकोजो, ये किस देश की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस प्रमुख व्यक्तित्व पुरस्कार संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला डगलस डायमंड अर्थशास्त्र 2022 के नोबेल पुरस्कार, दूसरा डॉक्टर विनय कुमार सैकिया शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, तीसरा सेहान करुणा तालिका गांधी मंडेला पुरस्कार, चौथा वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार प्रोफेसर कौशिक राजशेखर। तो इसमें से कौन सा जोड़ा गलत है? तो आंसर हो जाएगा तीसरा सेहान करुणा तालिका। इन्हें जो है बुकर पुरस्कार दिया गया, श्रीलंका के हैं। और the seven moons of Maali Almeida इनकी कृति का नाम है। और गांधी मंडेला पुरस्कार तो दलाई लामा को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल व उससे संबंधित शब्दावली का कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला हॉकी और हॉकी में थ्री सेकेंड, दूसरा बॉक्सिंग इसमें अपर कट, तीसरा क्रिकेट एग्रीकल्चर साठ या चाइनीज कट, और चौथा लॉन टेनिस वॉली स्मैश सर्विस। आपको बताना इसमें से कि खेल और उससे संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है। तो ऑप्शन पहला गलत है, थ्री सेकेंड जो है बास्केटबॉल होगा, हॉकी में नहीं बुलाता है। अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? कमेंट बॉक्स में आप बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय डीएनए फिंगरप्रिंटिंग तकनीकी का जनक किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चार ऑप्शन, पहला के सिवान, दूसरा प्रोफेसर लालजी सिंह, तीसरा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, चौथा सोफिया। तो इसका आंसर होगा लालजी सिंह। ये आंसर सही है। ये जो है भारतीय डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की तकनीकी के जनक हैं। के सिवान वर्तमान में किस पोस्ट पे हैं आप जानते होंगे। बताइए मिसाइल मैन किसे कहा जाता है और सोफिया क्या है? ये प्रश्न आ जाए तो क्या आंसर देंगे, हम बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूचकांक संबंधित कौन सा जोड़ा गलत है? ये भारत का सूचकांक पूछा जा रहा है, आपको बताना है। पहला, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 पचासीवां स्थान। दूसरा option, global fire power index 2023 चौथा स्थान। तीसरा ऑप्शन है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 आठवां। और चौथा है अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक 2023 बयालीसवां स्थान। तो इसमें से बताना है कौन सा गलत है, तो गलत आंसर हो जाएगा पहला। याद रखिएगा वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान 126वां हो गया है 23 में। 22 में तो 36वां था, 136वां, लेकिन 23 में 126वां हो गया है। आ सकता है एग्जाम में। पचासीवां स्थान तो भारत का पासपोर्ट इंडेक्स में आ गया है और भ्रष्टाचार सूचकांक में भी पचासीवां स्थान है। बाकी ये सही है, सब रटे रहिएगा, इंपॉर्टेंट है। जैसे तीसरा ऑप्शन आप देख रहे होंगे जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में आठवां स्थान है 23 में, और 22 में दसवां स्थान है, ये भी पूछा जा सकता है और पहला वाला भी पूछा जा सकता है। जिसमें सुधार होता है उसमें अक्सर एग्जाम में रखा जाता है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा उपागम मानव पर्यावरण अन्योन्य क्रिया की समस्या से संबंधित सर्वाधिक व्यापक उपागम है? चार ऑप्शन, पहला उद्योग कारखानों संबंधित उपागम, दूसरा प्राकृतिक संसाधन संरक्षण उपागम, तीसरा वाटर शेड विकास उपागम और चौथा कृषि संबंधित उपागम। तो इसमें से बताना है आपको कौन सा उपागम जो है मानव पर्यावरण अन्योन्य क्रिया की समस्या से संबंधित है। उपागम मतलब क्या? अप्रोच। और जैसे व्यापक उपागम मतलब अप्रोच क्या होगा? जैसे वह दृष्टिकोण जिसके आधार पर सामाजिक तत्व की विवेचना किया जाता है जिसमें मानव पर्यावरण में उपस्थित संसाधनों का दोहन करे। तो इसमें से क्या आंसर होगा? आंसर होगा तीसरा वाटर शेड विकास उपागम जो है ये आपका सही है, सर्वाधिक व्यापक उपागम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जब मृदा और मिट्टी में ज्वालामुखी से निकली राख शामिल हो तो उसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन, पहला हिस्टोसोल, दूसरा जेलीसोल, तीसरा एरिडसोल, चौथा एंडीसोल। तो याद रखिएगा जब मृदा और मिट्टी में या मृदा या मिट्टी एक ही चीज होता है, ज्वालामुखी से निकली राख शामिल हो उसे कहते हैं एंडीसोल। आंसर होगा चौथा एंडीसोल। याद रखिएगा। एरिड, तीसरा ऑप्शन क्या होता है? एरिड सोल क्या होगा? शुष्क जलवायु की जो मिट्टी होती है उसे एरिड सोल कहा जाता है। जेली सोल क्या होता है? शीत क्षेत्र की जो मिट्टी होती है उसे जेली सोल कहा जाता है। हिस्टोसोल क्या होता है कि जैविक पदार्थ जिस मृदा में मिट्टी में होता है उसे हिस्टोसोल कहा जाता है। आप इंग्लिश के नाम से भी कंफर्म कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा निम्न में से कब प्रदान किया गया? चार ऑप्शन, 28 सितंबर उन्नीस दूसरा ऑप्शन एक अप्रैल 2010, तीसरा ऑप्शन 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे, चौथा ऑप्शन 12 अक्टूबर 2005। तो इसका आंसर होगा दूसरा, एक अप्रैल 2010 को शिक्षा का अधिकार जो है पूरे भारत में लागू कर दिया गया। इस, इसमें एक आप और भी कंफ्यूजन कर रहे होंगे कि मौलिक अधिकार का दर्जा निम्न में से कब प्रदान किया गया। तो मौलिक अधिकार का दर्जा तो 2002 में प्रदान किया गया, स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के समय प्रदान किया गया। इसे जो है कानूनी अधिकार से मूल अधिकार बना दिया गया और अनुच्छेद जो है इक्कीस को में डाल दिया गया। ठीक है, ये भी इसका आंसर ये भी हो सकता है और ये एक अप्रैल 2010 से संबंधित है, पूरे देश में इसको लागू कर दिया गया। पहला ऑप्शन आप देख रहे होंगे 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे, तो इस दिन भारत में मानवाधिकार, राष्ट्रीय मानवाधिकार लागू हुआ। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को मिड डे ला, लागू हुआ और जो है भारत में इंटरनेट चालू हुआ और 12 अक्टूबर 2005 को सूचना का अधिकार भारत में लागू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गलत है? चार ऑप्शन, पहला मार्ले मिंटो सुधार 1919, दूसरा रेगुलेटिंग एक्ट 1773, तीसरा भारत परिषद अधिनियम 1935 और चौथा रानी का एक्ट अठारह सौ अंठावन। इसमें से पूछा जा रहा है कौन सा जोड़ा गलत है, तो गलत जोड़ा हो जाएगा, आंसर होगा पहला मार्ले मिंटो सुधार, ये 1909 में आया था, याद रखिएगा 1909 में मार्ले मिंटो सुधार आया था, जिसमें सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का जनक जिसे कहा जाता है, जिस सुधार को, जिस इसी मार्ले मिंटो सुधार 1909 में गवर्नर की कार्यकारिणी में एक भारतीय की नियुक्ति की गई जिसका नाम था सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। उन्नीस सौ उन्नीस में क्या था, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार था। इसमें क्या हुआ था, प्रांतों में द्वैध शासन लगा दिया गया था। ठीक है, दूसरा ऑप्शन देख रहे होंगे आप रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, मतलब इसी एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में भारत में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कलकत्ता में होती है, जिसके प्रथम जज एलिजा इम्पे बनते हैं। भारत परिषद अधिनियम 1935 क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देश जब आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में और गणतंत्र लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, तो तीन साल देश जो है इसी जो है इसी अधिनियम से चला, क्योंकि देश आज़ाद होते ही प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू बन गए। ठीक है, और जब ये जब गणतंत्र लागू हुआ तो दो दिन पहले भारत के राष्ट्रपति बने, यानी भीमराव डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार भारत परिषद अधिनियम का बहुत बड़ा ऋण है भारतीय संविधान पर। रानी का एक्ट आप जानते होंगे अठारह सौ अंठावन, जब भारत में पहली बार अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता संग्राम हुआ, तब रानी महारानी ट्रेन की आई और पील आयोग की गठन किया। उसने जो है जो नियम निकाला उसी को रानी के एक्ट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि संबंधित कौन सा कथन गलत है? चार ऑप्शन, कृषि क्षेत्र में वित्त प्रदान करने वाली भारत की शीर्ष संस्था नाबार्ड है। दूसरा, कॉफी का बीज प्रयोग किया जाता है जिसमें कैफीन पाया जाता है।
तीसरा, जीन नामक प्रोटीन मक्का में पाया जाता है। चौथा, धान को मध्य प्रदेश में जीविका की खेती कहा जाता है। अब बताइए चार में से कौन सा ऑप्शन इसमें आपको गलत लग रहा है? तो आंसर हो जाएगा चौथा, धान को धान को बंगाल में, न कि मध्य प्रदेश में, धान को बंगाल में, पश्चिम बंगाल में जीविका की खेती का खेती कहा जाता है, याद रखिएगा। और पहला बिल्कुल सही है कि जो है वित्त कृषि क्षेत्र में वित्त प्रदान करने वाली भारत कृषि संस्था का नाम नाबार्ड है और नाबार्ड के वर्तमान में प्रमुख कौन है? साजी केवी हैं। आप कमेंट बॉक्स में बताना है आपको नाबार्ड बैंक की स्थापना किस डेट किस सन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में सुमेलित नहीं है। चार ऑप्शन, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद, दूसरा विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम, तीसरा भारतीय जल परिवहन प्राधिकरण नोएडा और चौथा भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान मुंबई। तो इस चारों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आंसर हो जाएगा आपका चौथा, भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान मुंबई में नहीं है, यह इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, बाकी जो है सही है सब। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या घनत्व में, ध्यान समझिएगा, जनसंख्या घनत्व में सबसे अधिक व सबसे कम वाला उत्तर प्रदेश का जिला है। कम अधिक दोनों एक ही मिला दिया गया है। पहला ऑप्शन है गाजियाबाद व ललितपुर, दूसरा ऑप्शन है जौनपुर व गौतम बुद्ध नगर, तीसरा ऑप्शन है सोनभद्र व बागपत, चौथा ऑप्शन है गाजियाबाद व श्रावस्ती। तो इसमें से कौन सा आंसर होगा बताइए आप। आंसर होगा पहला, क्योंकि जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक कहाँ है? गाजियाबाद में, और जनसंख्या घनत्व सबसे कम कहाँ है? ललितपुर में। उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात सबसे अधिक कहाँ है? तो जौनपुर में। तो सबसे कम लिंगानुपात कहाँ है? तो गौतम बुद्ध नगर में। तो उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजाति एसटी सबसे अधिक कहाँ है? तो सोनभद्र में। तो सबसे कम कहाँ है? बागपत में। जो ऑप्शन है उसकी चर्चा कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे साक्षरता वाला जिला कौन सा है? गाजियाबाद। तो सबसे कम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीयों द्वारा खोला गया प्रथम बैंक पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना किस वर्ष हुआ? चार ऑप्शन, पहला 1921, दूसरा अठारह सौ चौरानवे, दूसरा 1955 और चौथा उन्नीस सौ बयासी। तो आंसर क्या होगा? भारतीयों द्वारा खोला गया प्रथम पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुआ, दूसरा ऑप्शन होगा अठारह सौ चौरानवे में। 1921 में क्या? इंपीरियल बैंक का, पचपन में क्या? एसबीआई का, और बयासी में क्या जो है नाबार्ड बैंक की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में भूमि सुधार का हिस्सा नहीं है?
चार ऑप्शन, जमींदारी प्रथा का उन्मूलन, दूसरा भूमि जोतों की अधिकतम सीमा का निर्धारण, तीसरा काश्तकारी सुधार, चौथा बहुफसली योजना। तो आंसर होगा चौथा बहुफसली योजना जो है भारत में भूमि सुधार का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? चार ऑप्शन, पहला बागवानी, दूसरा पुष्प कृषि, तीसरा मत्स्य पालन, चौथा रेशम उत्पाद रेशम उत्पादन। तो नीली क्रांति संबंधित आंसर होगा तीसरा मत्स्य पालन। आप चारों ऑप्शन देख रहे होंगे। बागवानी में क्या कौन सा होता है? हॉर्टिकल्चर। पुष्प कृषि में क्या होता है? फ्लोरिकल्चर। और रेशम उत्पादन में सेरीकल्चर। तो अब आपको बताना है कि सिल्वीकल्चर किससे संबंधित होता है, कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर से सुन लीजिए, सेरीकल्चर जो है रेशम उत्पादन, सिल्वीकल्चर में क्या होता है ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन,
अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर सौ से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक सालवर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु। निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन
आईएसडीएन का विस्तारित रूप है। चार ऑप्शन, पहला इंटीग्रल सर्विस डायनेमिक नेटवर्क, दूसरा इंटरनेशनल सब्सक्राइबर, दूसरा डायल अप नेटवर्क, चौथा इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क। तो इसका आंसर होगा चौथा integrated service digital network. Next question, internet का मानक प्रोटोकॉल क्या है? चार ऑप्शन, पहला टीसीपी आईपी, दूसरा ऑप्शन पीओपी, तीसरा ऑप्शन एसएमटीपी, चौथा ऑप्शन सी प्लस प्लस। तो चारों में से बताइए क्या आंसर होगा। आंसर होगा पहला टीसीपी आईपी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन आमतौर पर एक लेन से अन्य लेन को जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है जो समान प्रोटोकॉल का उपयोग करता है? चार ऑप्शन, पहला हब, दूसरा स्विच, तीसरा ब्रिज और चौथा रूटर। तो इसमें आंसर होगा तीसरा ब्रिज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषिकी नहीं है? चार ऑप्शन, पहला लॉगिन, दूसरा मॉडेम, तीसरा पासवर्ड, चौथा पिनाका। तो आंसर होगा चौथा पिनाका।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कमेंट बॉक्स में बताइए पिनाका क्या है, बता चुके हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन संबंधित कौन सा कथन गलत है? चार ऑप्शन, पहला क्रिप्स मिशन 1942, दूसरा साइमन कमीशन की स्थापना 1928 और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 और कैबिनेट मिशन का आगमन 1946। तो इसमें से कौन सा आंसर इसमें से गलत है? तो गलत आंसर हो जाएगा दूसरा, साइमन कमीशन की स्थापना 1927 में होती है और यह भारत आता है 1928 में। तो स्थापना पूछ रहा है तो 27 होना चाहिए, इसलिए आंसर क्या होगा? दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फूलों की घाटी भारत में कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन में पहला चमोली जिला, दूसरा पलक्कड़ जिला, तीसरा लोनावाला जिला, चौथा नासिक। तो इसका आंसर होगा फूलों की घाटी चमोली जिला उत्तराखंड में स्थित है। और शांत घाटी कहाँ है? तो पलक्कड़ जिला केरल में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रकार के वनों में अधिक पादप विविधता पाई जाती है? चार ऑप्शन, पहला उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन, दूसरा उपोष्णकटिबंधीय पर्वतीय वन, तीसरा शीतोष्ण आर्द्र वन, चौथा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो आंसर हो जाएगा चौथा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में जो है अधिक पादप विविधता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन मानव जनित जियोम का एक उदाहरण है? चार ऑप्शन, पहला जल तंत्र, दूसरा घास का मैदान, तीसरा वर्षा वन और चौथा फसली भूमि। आंसर होगा चौथा फसली भूमि जो है मानव जनित जियोम का एक उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेलिंगटन द्वीप भारत में कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन, पहला केरल, दूसरा आंध्र प्रदेश, तीसरा उड़ीसा और चौथा तमिलनाडु। तो आंसर हो जाएगा केरल में। याद रखिएगा केरल में जो है वेलिंगटन द्वीप आपका स्थित है और बेम्बनाद झील में है। बेम्बनाद झील में आठ किलोमीटर पर्यटन की दृष्टि से जो है भारत का सबसे छोटा हाईवे बनाया गया है सैंतालीस वन, और जो है वो सबसे सुंदर और पर्यटन की दृष्टि से अच्छा है। और आंध्र प्रदेश में क्या है? कोलोरी झील है, याद रखिएगा। उड़ीसा में अभी बताया आपको हमने बेम्बनाद झील है, अष्टमुदी झील है। तो बेम्बनाद झील पर वेलिंगटन द्वीप है जहाँ सबसे छोटा हाईवे है। अष्टमुदी जो है नौका प्रतियोगिता होता है इस झील में। और तमिलनाडु में पुलिकट झील है। किताब में आंध्र प्रदेश भी दिया हुआ है, याद रखिएगा, ये डाउट है, लेकिन एग्जाम में पुलिकट जो है तमिलनाडु सही करता है, तो मेरे हिसाब से तमिलनाडु ही लगाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण गंगोत्री क्या है? चार ऑप्शन, आंध्र प्रदेश में नदी घाटी, दूसरा अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र, तीसरा गंगोत्री के दक्षिण में गंगा नदी का द्वितीय
स्रोत, और चौथा अंटार्कटिका के निकट हिंद महासागर में द्वीप। तो आंसर हो जाएगा दूसरा, अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र, ये दक्षिण गंगोत्री है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से शोध प्रतिवेदन में परिसीमन संबंधित होता है। चार ऑप्शन, पहला शोध समस्या के परिभाषीकरण में से, दूसरा समस्या के अध्ययन में शोधकर्ता की सीमाओं से, तीसरा शोध की समस्या के लिए सीमाओं के निर्धारण से, चौथा उपरोक्त सभी से संबंधित है। आंसर होगा चौथा, उपरोक्त सभी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोध से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? चार ऑप्शन, पहला शोध में उद्देश्य को प्रश्न के रूप में स्पष्ट करना, दूसरा शोध में उद्देश्य को कथन के रूप में स्पष्ट करना, तीसरा शोध में उद्देश्य को निबंध के रूप में स्पष्ट करना, चौथा उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरा, शोध में उद्देश्य को कथन के रूप में स्पष्ट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुआ? चार ऑप्शन, पहला उन्नीस सौ बयासी, दूसरा उन्नीस सौ पचासी, दूसरा तीसरा उन्नीस सौ निन्यानवे और चौथा कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा इसका जो है पहला उन्नीस सौ बयासी हैदराबाद में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हुआ था। उन्नीस सौ पचासी में इग्नू की स्थापना हुआ था दिल्ली में। उन्नीस सौ निन्यानवे में उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन की स्थापना हुआ था, जिसका मुख्यालय कहाँ है? इलाहाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण के किस प्रतिमान के माध्यम से पूर्वावय सन्निकट के सिद्धांत का सबसे अधिक उपयोग किसमें प्रदर्शित है? चार ऑप्शन, पहला स्कूल अधिगम का प्रतिमान, दूसरा अभिक्रमित अनुदेशन का प्रतिमान, तीसरा अवसाधारण संप्राप्ति प्रतिमान, चौथा मूलभूत शिक्षण प्रतिमान। तो आंसर हो जाएगा इसमें दूसरा अभिक्रमित अनुदेशन का प्रतिमान। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्म शिक्षण का निम्न में से कौन सोपान है? चार ऑप्शन, पहला सूक्ष्म शिक्षण का सैद्धांतिक ज्ञान देना, दूसरा प्रतिपुष्टि प्रदान करना, तीसरा आदर्श पाठ को प्रस्तुतिकरण, निरीक्षण एवं समालोचना, और चौथा उपरोक्त सभी। आंसर होगा चौथा उपरोक्त सभी। वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करिए, अपने ग्रुप टेलीग्राम व्हाट्सएप में शेयर करिए और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब न किए हों सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं, और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु। निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।